Hey guys, welcome to my new vlog. अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सुबह सुबह छः बजे जो है ना मैंने आज मशीन लगाई, क्योंकि ये कपड़ा जो है ना बहुत सारा इकट्ठा हुआ था। सोचा कि आज जो है ना कपड़ा ही वॉश कर लेते हैं। अच्छा, आज नाश्ते में ना पास्ता खाने का था बच्चों को। जब से अम्मी के वहाँ से रह के आई हूँ ना, तो बच्चे जो है ना पास्ता बहुत मिस कर रहे, क्योंकि वहाँ थी ना तो हर एक दिन छोड़ के मतलब ना वहाँ पे पास्ता ही खा रहे थे। अच्छा लगा था ना बच्चों को। तो मैं यहाँ पर आई हूँ जब से मैंने पास्ता बनाया नहीं था। अब आकर भी मेरे को पंद्रह दिन कुछ होते आ रहे हैं जब से मैंने पास्ता ही नहीं बनाया, तो सोचा कि आज पास्ता ही बनाते हैं। तो यहाँ पर जो है ना मैंने सारे बेसिक से चीज़ें ले ली थी, प्याज, टमाटर और सब सारी चीज़ें चॉपिंग कर ली। सो पास्ता तैयार है, नाश्ता करते हैं और आप सब भी आ जाए नाश्ता करें हमारे साथ। अच्छा, फ़िलहाल जो है ना मैं यहाँ पर गैस चूल्हा जो है ना मेरा क्लीन करके ले रही हूँ, क्योंकि जब मैंने पास्ता बनाया ना तो मेरे हाथ से थोड़ा सा तेल गिर गया था, तो पूरा चिकना हो गया था, तो मैंने क्लीन कर ली फ़ौरन। और आज जो है ना मैंने खाने में बनाई थी चिकन आलू का सालन और बनाई थी मैंने चावल। तो वही मैं अभी जो है ना खाना सर्व करती हूँ। बहुत टेस्टी बना था चिकन आलू का सालन। मैंने कुछ दिन पहले ही बनाया था, अच्छा लगा था घर में, तो फिर मैंने दोबारा बनाया। और आज काम जो है ना मैंने जल्दी ही किया, मतलब कि नाश्ता भी हो गया था माशाल्लाह से और दोपहर का खाना भी हो गया था। तो अभी मैंने सोचा कि थोड़ा सफाई कर लेते हैं, क्योंकि अभी जो है ना बकरा ईद है, कल होगी बकरा ईद। माशाल्लाह से घर की सफाई जो थी ना मेरी वो तो हो गई थी, लेकिन ये वाला साइड थोड़ा बाकी था। अच्छा, ये ना मेरा मैट्रेस का कवर था स्टिच किया हुआ, लेकिन वो छोटा पड़ गया और लूज़ हो गया, तो मेरे को उसको ठीक कराने के लिए देना है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैं डाइनिंग टेबल जो है क्लीन कर रही हूँ। लास्ट टाइम कभी किया था मैंने, जब से अब कर रही हूँ। अभी तो बीच में गई थी मैं छुट्टियों में रहने अम्मी के वहाँ पे, तो उतने दिन तो हुआ नहीं क्लीन। और कुछ दिन तो मैं आई, मतलब आके मुझे कुछ दिन हो गए, तो तब से मैं अपने घर वर ही साफ़ कर रही थी, तो ये वाली साइड रह गई थी। सोचा कि आज इसको जो है ना एकदम मतलब मुकम्मल ही कर लेते हैं, घर की सफाई पूरी एंड कर लेते हैं आज। हर दिन मैंने थोड़ा थोड़ा सा घर को मतलब क्लीन करने के लिए लिया, एक साथ तो इतना काम नहीं होता, और फिर एक साथ अगर मैं पूरा करने के लिए लेती भी तो वो काम जो है ठीक से नहीं होता, और जो काम ठीक से नहीं हुआ तो वो काम मुझे पसंद भी नहीं आता।
तो थोड़े थोड़े टाइम में थोड़ा थोड़ा काम करें तो अच्छा भी रहता है। सो बस ये मेरा फाइनल था मतलब घर की जो सफ़ाई होती है, उनमें से ये वाला पार्ट जो है एंड था आज। बहुत जाली छोटे छोटे से लग गए थे डाइनिंग टेबल के नीचे साइड। सो बहुत एकदम अच्छे से मतलब डीप क्लीनिंग कर रही थी। और थोड़ा सा वॉल का कलर जो होता है ना वो भी निकल गया। <laughs> तो उसकी भी सारी डस्ट डस्ट हो गई थी डाइनिंग टेबल पे। तो बहुत अच्छे से एकदम मतलब जी जान लगा के मुझे इसको क्लीन करना पड़ा। और धूल तो धूल ही होती है, उसको रोक भी नहीं सकते, कहीं से भी आ जाती है। चलिए इसको क्लीन तो कर दिया, अब इसको जो है ना अच्छे से सेट कर लेते हैं। डाइनिंग टेबल पे ना दूसरी सीट्स थी, मैंने निकाल दी, अब इस पे ना अब दूसरी बिछाएँगे अच्छे से। तो ये ग्रे कलर की है कपड़े वाली, इससे पहला तो प्लास्टिक वाली थी सीट्स ये कपड़े वाली बहुत प्यारी लग रही थी मेरे को, ये मैंने बॉम्बे से लिया था क्राफ्ट मार्केट से। और इतना अफसोस हो रहा कि मैंने एक ही लिया, दो तीन लेने चाहिए थे मतलब इसमें ना कलर भी बहुत सारे थे, रेड था और वाइट था, हाफ़ वाइट था, बहुत सारे कलर थे, लेकिन मैंने ग्रे ही लिया। अब देखते हो इंशाल्लाह दोबारा क्राफ्ट मार्केट जाना होगा ना तो इंशाल्लाह दो लूँगी अभी इस बार। लेकिन अभी कैसा है ना कि हमारा वहाँ क्राफ्ट मार्केट ज़्यादा जाने नहीं होता, क्योंकि वहाँ पर भीड़ बहुत होती है और उसकी डैडी ना वो जगह पे नहीं लेके जाते। अगर कुछ ख़ास काम रहा ना वो साइड और जाना पड़े तो फिर ज़रूर लूँगी। कल बकरा ईद है और बहुत उदास लगता है देख के ना मतलब इतने सारे बकरे आ, मतलब एक दिन पहले अचानक इतने शांत हो गई है, इतने चिल्ला रहे थे क्योंकि चार दिन पहले से जो है ना बिल्डिंग में ला के बांधे हुए थे और आज इनका लास्ट दिन है तो एकदम सैड हो गए थे वो। मतलब पब्लिक को ऐसे देख रहे थे कि पूछो ही मत, नहीं तो कुछ दिन पहले इतने चिल्लाते थे देख देख के और अभी तो चिल्ला भी नहीं रहे। मतलब अपन सामने खड़े ना तो बस देखते रहते और एकदम साइलेंट थे। शायद इनके समझ में आ जाता होगा कि कल हम जो है ज़िबा होने वाले। तो ये बिल्डिंग के बकरे थे और मैं अभी जो है ना फ्रीज से दूधी निकाली क्योंकि ना दो तीन दिन से ला के रखी हुई थी और फ्रीज़र से मैंने मावा निकाला। मैं बना रही हूँ दूधी का हलवा। एक्चुअली बनाना था मुझे दाल गोश्त, लेकिन नहीं बना पाई। दूधी का हलवा तो बहुत पसंद मुझे, एक दूधी से काम नहीं चलेगा तो मैंने इसके डैडी को बोली कि मैं हलवा बना रही हूँ, तुम एक दूधी और ला कर दो मुझे, तो वो एक दूधी और ला कर देंगे। तब तक मैंने सोचा कि एक दूधी के छिलके निकाल के इसको धो के जो है ना घिस देते हैं, तब तक क्या ना कि दूसरी दूधी भी आ जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने दूधी जो है घिस ली हूँ एक, और ये देखिए थोड़ी मोटी मोटी ही घिसी हूँ, पतली नहीं घिसनी है, नहीं तो बहुत ज़्यादा जो है ना हलवा एकदम मतलब मैश हो जाता। मेरी जो घिसनी थी ना उसकी जो होल होती है वो एकदम मोटी मोटी थी।
और अभी जो है ना मैं कढ़ाई निकाल लेती हूँ, बड़ी साइज़ की कढ़ाई लेनी है क्योंकि दूसरी दूधी भी इन्होंने लेकर आया, वो मैंने घीस दी तो क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा हो गई है। कुछ ख़ास चीज़ बनाते हैं ना तो ऐसा लगता है कि थोड़ा ज़्यादा बनाए, जहाँ पर मतलब कि फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे एक दूधी थी तो ऐसा लगा कि नहीं दो दूधी होती, उसका हलवा बनाते तो अच्छा लगता। थोड़ा ज़्यादा ही बनाना चाहिए कि बंदा एक बार खाए तो दोबारा खाने का रहा तो और ले सकता है बेझिझक होके। खैर मैंने कढ़ाई में जो है ना दूधी घिसी हुई डाल दी, पानी इसका पूरा ड्राई कर लिया दूधी का। फिर उसके बाद मैंने इसमें तीन से चार चम्मच जो है ना घी के डाले। घी अच्छा खासा डालना चाहिए, मीठा अगर कुछ बना रहे हो तो, नो कंजूसी। शक्कर डाल दी है टेस्ट के अकॉर्डिंग। मावा डालना है अच्छा खासा क्योंकि दूधी के हलवे में ना मावा होना चाहिए तो बहुत ज़्यादा बेस्ट बनता है दूधी का हलवा। फिर इलायची की पाउडर मैंने ऐड कर दी होंगी, आधा चम्मच तो डाली होंगी इलायची की पाउडर। और फिर इसमें मैं ग्रीन food कलर थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा सा डालना है कि हल्का सा डार्क कलर है दूधी के हलवे पे। अच्छा मैंने इसमें ना आधा कप भर के कुछ दूध ऐड किया होगा, देन इसको बहुत अच्छे से मिक्स किया और इसका पूरा दूध जो ना पानी जो है सब सुखाना है। इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स अच्छे खासे डालने हैं। अगेन इसको बहुत पकाना और फिर इसके बाद इसको सर्व करना। चलिए हलवा मैंने बहुत पका लिया, खुशबू भी बहुत ही अच्छी महक रही थी। सो इंजॉय करते हैं और आप सब भी आ जाए खाने के लिए, क्योंकि दुआओं के साथ साथ मैं आपको खाने पर भी बहुत ज़्यादा याद करती हूँ। कल ईद है, ईद उल अज़हा, तो फिर आज चाँद रात है ना, तो आज मेहंदी लगाना बनता है। तो मेरी बेटी को वही मैं मेहंदी लगा रही हूँ और ज़ोहान को भी हाथ पे ऐसे ही मतलब थोड़ा बहुत निकाल दूँगी और उसके बाद मैं लगाऊँगी अपने हाथ पे। माशाल्लाह से हो गया था दूसरा दिन, यानी कि अगली सुबह ईद की। सबसे पहला जो है ना मैं फ्रीज से मावा निकाल रही हूँ और दूध निकाल रही थी, आ, क्योंकि दूध को बॉईल करने रखना होगा। आ, वैसे तो हम लोग दूध जो है ना गाढ़ा यूज़ करते हैं शीरकुरमे के लिए, चाय के लिए, लेकिन शीरकुरमा बन रहा है ना तो दूध और गाढ़ा होना चाहिए। तो मैं ना दूध को अच्छे से और उबालूँगी, इतना उबालूँगी कि दूध जो है ना और थोड़ा सा थिक हो जाए। मेरे हाथ पे देखिए मेहंदी, मैंने एकदम सिंपल सी मेहंदी निकाली है। मेरे को ना भर भर के हाथों पे मेहंदी लगाना बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन नहीं लगा पाई मैंने अपने हाथों पे ज़्यादा मेहंदी, क्योंकि कल रात में ना लेट भी बहुत हो गया था और थक भी काफ़ी गई थी, क्योंकि कल काम मैंने बहुत कर लिया था। कल चाँद रात थी, कल मेरा ए टू जेड काम था, पूरा कर लिया, खाना पकाना, साफ़ सफाई वगैरह सब था। लेकिन क्या हो गया कि लास्ट में मैंने ना रात के खाए हुए बर्तन नहीं वॉश किए, नहीं तो मैं कभी सिंक में जो है ना बर्तन नहीं छोड़ती हूँ, रात के झूठे बर्तन नहीं होते हैं, लेकिन मैंने छोड़ दी, बहुत थक गई थी। तो खैर मैंने अभी सारे वॉश कर लेने थे और फिर मैंने फटाफट जो है दूसरी साइड शीरकुरमा भी बघार लिया था।
और प्लेटफॉर्म भी उसके साथ साथ क्लीन कर ली। एंड ये रहा मेरा ईद का सूट, जो कि ईद से दो दिन पहला आ गया था। रेडीमेड ही लिया था मैंने बुटीक से। गाउन था और माशाल्लाह बहुत प्यारा लग रहा था। मतलब लाइट वेट के साथ साथ इस पर डिज़ाइन भी जो की हुई थी ना, बहुत खूबसूरत सी लगी। सब इस पर फ्लावर्स बने हुए थे। कलर भी बहुत प्यारा लगा मुझे। और आप घेर देख सकते हो कितना ज़्यादा है। और एकदम परफेक्ट आया मुझे, ना ज़्यादा लूज़ हुआ, ना ज़्यादा फिट हुआ। आप देख सकते हो, पेटी बनी हुई थी, इस पर लेस थी और इस पर ना दुपट्टा देखे, ये पत्तियों की कलर का था। तो कॉम्बिनेशन बहुत बेस्ट था और ये मेरी बेटी का है। सारा के लिए हम लोग ने ना रियॉन कपड़े में गरारा लिए। आ, ये देखिए बहुत प्यारा लग रहा था। ये कलर मेरी बेटी ने नहीं पहना था तो उसके लिए लिए। हमेशा ना उसको हम लोग वेस्टर्न लिया करते थे लेकिन आ, अभी बड़ी हो रही है ना तो हम सोचते कि वेस्टर्न एंड इंडियन दोनों लिया करें इसको ईद में ताकि थोड़े देर के लिए वो इंडियन पहने और फिर उसके बाद वेस्टर्न पहने। ये मेरे बेटे का था जुहान का। अच्छा तो अभी जो है ना मैं फ़्रेश हो गई, कपड़ा पहन ली और सबसे पहला जो है ना नमाज़ अदा कर लेते हैं ईद उल अदा की और बहुत सारी दुआएँ मांगेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप सबको ईद उल अदा बहुत बहुत मुबारक हो। तो चलिए अभी जो है तैयार होते हैं। तो सबसे पहला मैं अपनी बेटी को तैयार करूँगी। ये उसी का निकाला हुआ है मैंने, नेकलेस है, कंगन है। लड़कियों को कितना शौक़ होता है ना एकदम सजने संवरने का। <laughs> मैं भी बचपन में बहुत थी मतलब ऐसे ही मतलब सब पहनना और अच्छे से रहना एकदम मतलब टिप टॉप में ऐसा रहना बहुत अच्छा लगता था मुझे भी। कल मैंने ना इसके डैडी को बोला था रात में कि तुम आते वक्त जो है ना गजरा लेकर आओ, सारा के बालों में लगाना है। एक्चुअली मुझे ही मार्केट जाना था कल रात में, लेकिन थक गई थी तो बाहर नहीं निकल पाई मैं। मैं डायरेक्ट सो ही गई थी। इसके डैडी ने गजरा ला के फ्रीज़ में रख दिए थे। और बस मैंने ऐसी ही सिंपली मेरी बेटी के बाल बांधे और ऐसी गजरा लगा लिया। और एक लड़ी मैंने ऐसे हाथ में बाँध ली गजरे की और मेरी बेटी को मैंने एकदम क्यूट तैयार किया था। जुहान को भी ना दो सूट लिए हुए थे, पठानी था और पैंट शर्ट थी, लेकिन उसको ईद का मौका था तो पहला हमने ना पठानी पहना है। खैर आपने मेरे झुमके देखे होंगे, मैं भी तैयार हो गई और इसके डैडी से तैयार होने के बाद मैंने ईद मिली, हमने बहुत सारी फ़ोटो जो है क्लिक किए और फिर मैंने सोचा कि आपसे भी थोड़ी बहुत शेयर कर लेते हैं। और ये रहा मेरा झुमका, जैसा कि आपको पहले भी बोला है मुझे झुमके बहुत ज़्यादा पसंद है पहनना। फ़िलहाल हम लोग आए हुए हैं ईद मिलने के लिए सारा के कज़न भाई के वहाँ, यानी कि उसके चाची चाचू के वहाँ पर। और यहीं पे कुर्बानी भी होगी, यहीं पे खाना होगा, नाश्ता होगा, सब कुछ यही होगा।
तो ये रही कलेजी फ्राई और साथ में था पाव सुबह नाश्ते में। मैं तो नहीं खाती हूँ, मैंने अपने लिए नहीं निकाला है, मैंने सोचा कि मेरे बेटे को थोड़ा सा खिला देते हैं। मैंने ना सुबह में ना मेंदू वड़ा और इडली इसके डैडी को बोला था तुम लेकर आओ नाश्ते में, क्योंकि मेरे को मालूम है कलेजी फ्राई वगैरह कुछ होगा वो मैं खाती नहीं और मेरे को भूख लग जाएँगी, तो मैंने वो खाया था। और ये दोपहर के खाने में थी चिकन टिक्का बिरयानी, तो बिरयानी है तो फिर छोड़ूँगी नहीं, खाऊँगी <laughs> पसंद भी है। और फिर उसके बाद थोड़ी देर के बाद मतलब खाना वाना होने के बाद मैं घर पर आ गई थी गोश्त वगैरह लेके, और बस सब कुछ अभी सेट करेंगे। और मैंने ना शीरकुरमा बनाया है लेकिन पिया नहीं अभी तक, मैंने मेरे हाथ का शीरकुरमा बनाया हुआ, तो अभी मैं गरम को रख दूँगी दोबारा शीरकुरमे को और फिर अपने लिए निकाल कर पीऊँगी। आज हुआ भी ऐसा कि मेरी हाउस हेल्पर है ना ईद वाले दिन आ, मतलब जल्दी आती है, मतलब मेरी ईद की नमाज़ से पहला जो है ना मेरा घर पूरा साफ़ हो जाता है, लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। आज उसको ना कहीं काम से जाना था बाहर, तो फिर वो लेट हो गई, तो झाड़ू पोछा उसने आज लगा ही नहीं। लेकिन ईद की नमाज़ से पहला पहला मैंने ही जो है ना आ, मतलब वो एरिया क्लीन करके लिया जहाँ मुझे नमाज़ पढ़नी थी। ऐसे तो मेरा घर साफ़ ही रहता है, लेकिन फिर भी नमाज़ है, ईद का दिन है, तो घर में सफाई रखना ज़रूरी है क्योंकि घर में मेहमान वगैरह आते हैं। सो फिर आधा दिन गुजर गया था ईद का, फिर मेरे हेल्पर आके पूरा घर अच्छे से क्लीन की। और चलिए इसी के साथ ब्लॉग को एंड करेंगे, इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलेंगे। अपना ख्याल रखना, दुआ में ज़रूर याद रखना। अल्लाह हाफिज़।